स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Geography with Rahman sir के यूट्यूब चैनल पर। आज हम इम्पोर्टेंट चैप्टर के बारे में बात करेंगे जो विश्व प्रादेशिक भूगोल के अंतर्गत ऑस्ट्रेलिया है। तो ऑस्ट्रेलिया के खनिज संसाधनों की बात करेंगे, ऑस्ट्रेलिया में पाए जाने वाले डेयरी उद्योगों की बात करेंगे, ऑस्ट्रेलिया के भौतिक और अपवाह तंत्र वाले क्षेत्र की बात भी करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। इंपॉर्टेंट चैप्टर है बिल्कुल ऑस्ट्रेलिया के खनिज संसाधन। इससे पहले हम देख लेते हैं ऑस्ट्रेलिया का मैप और उससे आपको बहुत कुछ जानकारी मिलेगी। तो देखिए ऑस्ट्रेलिया का नक्शा आपको दिखाई दे रहा होगा। इस ऑस्ट्रेलिया के नक्शे में आपको ये जो बाउंड्री नज़र आ रही है, ये ये बिल्कुल आपका ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में जो देश है, जिसको हम ऑस्ट्रेलिया कहते हैं, कंगारुओं का देश, ये है। ठीक है, अब इस ऑस्ट्रेलिया में देखिए सबसे पहले आपको आसपास क्या दिखाई देगा, कारपेंटरिया की खाड़ी है यहाँ पर, यहाँ पे जोसेफ बोनापार्ट की पहाड़ी, एक नंबर का प्रश्न आ सकता है यहाँ पे, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे तिमोर सागर है, यहाँ पे डेम्पियर, जेस्टल, ये पर्थ ऑस्ट्रेलिया का एक बहुत इम्पोर्टेंट शहर है पर्थ। और इसके अलावा यहाँ पे आपको बहुत बड़ी खाड़ी दिखाई देगी आपको, इसको ग्रेट ऑस्ट्रेलियन खाड़ी भी कहते हैं। इसके अलावा यहाँ पे देखिए ऑस्ट्रेलियन खाड़ी लिख रहा है। इसके बाद आप इधर की तरफ आएंगे तो यहाँ पे आपको माउंट ग्लेशियर ग्लेबियर दिखाई देगा और पुयू मैक्स तस्मान सागर आपको नीचे दिखाएगा, तस्मानिया नीचे है इसके। और अगर हम नीचे देखते हैं इसके, देखिए तस्मानिया द्वीप है यहाँ पर, तस्मान सागर उसके ऊपर है। आगे चलेंगे हम विक्टोरिया, इसके और ऊपर चलेंगे, यहाँ पर हमको आपको ऑस्ट्रेलिया की राजधानी, ऑस्ट्रेलियन राजधानी जो है दिखाई देगी आपको कैनबरा जो है वो। इसके अलावा ऊपर चलेंगे सिडनी है, कॉलिन बंदरगाह है, और ऊपर जाएंगे ब्रिस्बेन आपको नज़र आएगा। तो ये सभी ऑस्ट्रेलिया के प्रमुख शहर आपको यहाँ पे दिखाई देंगे। मेलबर्न आपको इधर नज़र आ जाएगा यहाँ, तो ये देखिए मेलबर्न हो गया। इसके बाद ऑस्ट्रेलिया को जो बांटा गया है पांच राज्यों में बांटा गया है, ठीक है। ये जो पश्चिम का है इसको कहते हैं पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया। इसके बाद ये उत्तर वाला क्षेत्र है, इसको उत्तरी ऑस्ट्रेलिया कहते हैं, इसको दक्षिणी ऑस्ट्रेलिया कहते हैं, और इसको न्यू साउथ वेल्स और इसको क्वींसलैंड कहते हैं। ध्यान रखना, ये ऑस्ट्रेलिया को मुख्यतः पांच भागों में डिवाइड किया गया है। ग्रेट बैरियर रीफ, इसका प्रश्न काफ़ी बार पूछा गया है, बहुत प्रतियोगी परीक्षाओं में भी आता है, यहाँ पर स्थित है, ठीक है ना, ऑस्ट्रेलिया के उत्तरी पूर्व में स्थित है ग्रेट बैरियर रीफ, महान प्रवाल भित्ति, अवरोधक प्रवाल भित्ति जो है। तो ये हो गया। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट देखिए, एलिस स्प्रिंग, सावर्टन, कालगुल्ली, यानी कालगुल्ली कुलगार्डी जो सोने की खाने हैं वो यहाँ पर है पश्चिम ऑस्ट्रेलिया में, सेचुना यहाँ पर है, टंगमुजा इधर है। तो इन सभी को आप देख लीजिएगा, ये सभी इंपॉर्टेंट है। मैं आपको इसकी पीडीएफ भी उपलब्ध करवा दूंगा टेलीग्राम पर। इसके बाद नीचे देखते हैं हम, ये न्यूजीलैंड द्वीप है। इस न्यूजीलैंड द्वीप में आपको दो प्रमुख द्वीपों के नाम याद रखने पड़ेगा। एक तो ये उत्तरी द्वीप है, एक ये दक्षिणी द्वीप है। इस तस्मान सागर के नज़दीक जो पूर्व में है ये स्थित है। इसमें देखिए आपको एक तो ऑकलैंड नज़र आ जाएगा आपको और एक वेलिंगटन नज़र आ जाएगा। ऑकलैंड जो है नीचे वाला है, वेलिंगटन ऊपर वाला है, ठीक है। ये न्यूजीलैंड का नक्शा है। यहाँ दक्षिणी प्रशांत महासागर आपको दिखाई दे रहा होगा, ये कोकोस जलसंधि दिखाई दे रही है, फोकस जलसंधि है आपकी। स्टुअर्ट द्वीप, स्टुअर्ट द्वीप के बारे में पूछा गया है प्रश्न पहले, ये न्यूजीलैंड के दक्षिण में है।
इपिका खाड़ी क्राइस्ट चर्च न्यूजीलैंड का एक इंपॉर्टेंट स्थान है। कैंटरबरी की खाड़ी, कैंटरबरी न्यूजीलैंड के घास मैदानों को कहते हैं, वो भी आपको पता होगा। इसमें जो जो भी लिखा हुआ है वो आप याद रख लीजिएगा। देखिए ऑकलैंड न्यूजीलैंड के ऊपर वाले द्वीप को कहते हैं, वेलिंगटन न्यूजीलैंड का नीचे वाला द्वीप है, ठीक है ना। वेलिंगटन न्यूजीलैंड की राजधानी भी है, इसको भी याद याद रखना। अब देखिए तस्मानिया की खाड़ी कहाँ है, यहाँ, ठीक है ना। तस्मान तस, तस्मान सागर आपको ऊपर मिलेगा, यहाँ पर तस्मानिया की खाड़ी यहाँ पर मिलेगी। तो ये न्यूजीलैंड का नक्शा आपने देखा, ये ऑस्ट्रेलिया का नक्शा आपने देखा। अब हम देखते हैं ऑस्ट्रेलिया के खनिज संसाधनों के बारे में बात करते हैं अपन। ऑस्ट्रेलिया में कौन कौन से खनिज पाए जाते हैं और ऑस्ट्रेलिया खनिज के मामले में कैसा है दुनिया में। देखिए खनिज के उत्पादन में ऑस्ट्रेलिया जो है तीसरे स्थान पर है विश्व में, लौह अयस्क के उत्पादन में। हम लोहे की बात करेंगे यहाँ पर। कुल विश्व का उत्पादन का ऑस्ट्रेलिया कितना परसेंट करता है, साढ़े सत्रह परसेंट। साढ़े सत्रह परसेंट भारत में जनसंख्या पाई जाती है विश्व की, ये भी आपको आंकड़ा याद होना चाहिए। लोहा इसका उत्पादन करता है। ऑस्ट्रेलिया का अधिकांश उत्पादन पश्चिमी भाग में पर्थ से 1200 किलोमीटर की दूर पिलबारा क्षेत्र में और 1000 किलोमीटर दूर स्थित हेमसले खदान और गोल्डम नदी की खदान से होता है। अब देखिए इसमें आपको पिलबरा क्षेत्र आया है और हेमसले खदान गोल्डम नदी ये क्षेत्र आया। तो पिलबरा की खान कहाँ है, देखिए ऑस्ट्रेलिया के पश्चिम में, ये देखिए आपको ये दिखाई दे रहा है आपको कलगुर्ली और पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया का क्षेत्र, यहाँ पर आपको जो है लोहे का उत्पादन किया जाता है, इसको आप ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। पिलबरा बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत बार पूछा गया है, पिलबरा की खान ऑस्ट्रेलिया में कहाँ स्थित है। आगे चलते हैं हम, इसके बाद देखिए और आगे देखते हैं तो हम क्या मिलता है हमको कि ऑस्ट्रेलिया में ये खान है। इसके अलावा मुख्य खनन क्षेत्र जो है उसमें उत्तरी भाग, इस उत्तरी भाग में स्थित है कुछ उत्पादन क्षेत्र क्वींस, क्लीवलैंड, तस्मानिया, दक्षिणी ऑस्ट्रेलिया में भी मिडिल बैक जो है वो रेंज, आयरन नॉक, ये सभी ऑस्ट्रेलिया के प्रमुख उत्पादक क्षेत्र। आयरन नॉब को आप याद रखिएगा, आयरन नॉब ये परीक्षा में पूछा गया है, आयरन नॉब ये भी ऑस्ट्रेलिया में है, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया के उत्पादित अधिकांश लोहे का जापान में निर्यात कर दिया जाता है। जापान एक ऐसा देश है जो लोहे का क्या करता है, सबसे ज़्यादा आयात करने वाला देश है। आगे देखते हैं हम मैंगनीज़, ऑस्ट्रेलिया के उत्तरी प्रांत कारपेंट्रिया की खाड़ी में जो है मैंगनीज़ का उत्पादन किया जाता है। मैंगनीज़ कारपेंट्रिया खाड़ी में जो है गुइटलैंड और पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया के प्रमुख उत्पादक क्षेत्र है। ऑस्ट्रेलिया मैंगनीज का प्रमुख निर्यातक देश है, ठीक है, जो यूएसए, जापान, इंग्लैंड, जर्मनी आदि देशों को निर्यात करता है। अब देखिए ये छोटा देश तो नहीं है ऑस्ट्रेलिया, वैसे तो दुनिया का सबसे बड़ा महाद्वीप जो है उनमें सबसे छोटा महाद्वीप जो आता है वो ऑस्ट्रेलिया है। लेकिन देशों के अकॉर्डिंग हम देखेंगे तो भारत से बड़ा देश है ऑस्ट्रेलिया, लेकिन जनसंख्या जो है यहाँ की बहुत कम है, इसलिए यहाँ पे जितना भी उत्पादन होता है उसको निर्यात करना पड़ता है, क्योंकि उतना जितना उत्पादन यहाँ हो पाता है उतनी खपत यहाँ पर उसकी नहीं हो पाती, इसलिए निर्यात करना पड़ता है। आगे देखते हैं हम तांबा। ऑस्ट्रेलिया विश्व के कुल तांबे उत्पादन का कितना साठ लगभग छः प्रतिशत उत्पादन करता है। न्यू साउथ वेल्स राज्य में तांबे का मुख्य उत्पादन क्षेत्र है। क्वींसलैंड है, न्यू साउथ वेल्स है, पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया की प्रमुख उत्पादक क्षेत्र है। उत्तरी राज्य में ट्रेंटा ट्रेनांट क्रीक और तस्मानिया में टेनांट अन्य प्रमुख उत्पादक क्षेत्र है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम। सीसा और जस्ता ऑस्ट्रेलिया के प्रमुख खनिज संसाधनों को देख रहे हैं हम। सीसा जस्ता का विश्व में तेरह पॉइंट दो प्रतिशत उत्पादन करता है, जस्ते का चौदह पॉइंट चार प्रतिशत उत्पादन करता है। क्वींसलैंड, न्यू साउथ वेल्स यहाँ पर उत्पादन होता है। आगे हम देखते हैं ये ऑस्ट्रेलिया के प्रमुख खनिज थे, जो तीन चार खनिज है, इनके बारे में हमने संक्षिप्त जानकारी दी है। इस तरीके का प्रश्न, ये क्या निम्न पर टिप्पणी लिखी है, मैंने एक प्रश्न दिया था, आपको एक प्रश्न दिया था, प्रश्न नंबर सोलह, उस प्रश्न में के जवाब में मैंने सारी बातें लिखी हुई है। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न जो है वो हो न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया के डेयरी उद्योग। तो डेयरी फार्मिंग बहुत ज़्यादा यहाँ पर की जाती है। डेयरी उद्योग का सीधा संबंध किससे है? पशुपालन से। और ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में सबसे ज़्यादा पशु पाले जाते हैं, ठीक है। अतः ये सभी दशाएँ उन क्षेत्रों में पर्याप्त मात्रा में सुगमता से पाई जाएगी जहाँ पशुपालन होता है। डेयरी उद्योग के विकास के लिए भी प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करती है। ऑस्ट्रेलिया में डेयरी व्यवसाय के स्थान पर रेम्पो, रेंचो में, ठीक है, रेम्पो नहीं रेंचो है, रेंचो, रेंचो में जो है पशुपालन का किया जाता है, क्योंकि यहाँ सत्तर प्रतिशत भूभाग पाँच सौ दस एम एम से कम वर्षा प्राप्त करता है। ऑस्ट्रेलिया एक सूखा प्रदेश है, ऑस्ट्रेलिया एक ड्राई महाद्वीप है एक तरीके का। इस कारण डेयरी व्यवसाय दक्षिणी पूर्वी आर्द्र राज्यों Victoria, New South Wales, Queensland में सीमित है। पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया पूरा सूखा है। देखिए एक बार फिर से हम नक्शे की तरफ चलते हैं तो आपको मैं दिखाऊं, ये देखिए ऑस्ट्रेलिया का जो ये पश्चिमी भाग है, ये वाला, ये पूरा ड्राई है, पूरा मरुस्थल है यहाँ पर अधिकांश देखा जाए तो। तो ऑस्ट्रेलिया में सबसे ज़्यादा पशुपालन किया जाता है जो इन क्षेत्रों में किया जाता है, ठीक है, इन क्षेत्रों में। अब यहाँ पे क्यों किया जाता है, देखिए ये सूखा क्यों नहीं है। जैसे राजस्थान के संदर्भ में आप देखते हैं कि राजस्थान में बीचों बीच में एक पर्वतमाला, इसको अरावली कहते हैं हम, उसी तरीके से ऑस्ट्रेलिया के इस तरफ एक पर्वतमाला पाई जाती है इस तरीके से, जिसको हम ग्रेट डिवाइडिंग रेंज कहते हैं। तो ये मरुस्थल का प्रसार जो है यहीं तक हो पाया है, इसके इधर नहीं है। तो इधर के क्षेत्रों में जो है पर्याप्त मात्रा में वर्षा होती है और यहाँ पे वनस्पति भी अच्छी पाई जाती है और घास के मैदान पाए जाते हैं।
तो यहाँ पे पशुपालन जो है सबसे ज़्यादा किया जाता है। इधर भी पशुपालन किया जाता है, लेकिन पशुपालन इतनी ज़्यादा मात्रा में यहाँ पे नहीं किया जाता। आगे चलते हैं, न्यूजीलैंड में डेयरी उद्योग को देखते हैं। अच्छा, ऑस्ट्रेलिया में देखिए डेयरी व्यवसाय के रेंचों में पशुपालन किया जाता है। सत्तर प्रतिशत भूभाग पाँच सौ दस एम एम या कह सकते हैं इक्यावन सेंटीमीटर से कम वर्षा प्राप्त करता है। इस कारण डेयरी व्यवसाय दक्षिणी पूर्वी आदि जिलों में फैला हुआ है। यहाँ प्रति व्यक्ति दूध का दैनिक उपभोग ढाई सौ ग्राम है। पशुधन से प्राप्त कुल उत्पादन के सड़सठ प्रतिशत दूध का उपभोग मक्खन बनाने के लिए किया जाता है। हमारे यहाँ पे दूध को अधिकांश पीने के इस्तेमाल में किया जाता है। न्यूजीलैंड के डेयरी उद्योगों को देखते हैं तो न्यूजीलैंड में दूध का उपयोग विभिन्न प्रकार से किया जाता है। यहाँ पे दही, मक्खन, क्रीम आदि इससे बनाया जाता है। साथ ही इससे दूध में आ, आ, दूध का चूर्ण जो पाउडर कहते हैं उसको पाउडर बनाया जाता है। दूध की प्राप्ति गाय, भैंस, भेड़ आदि से की जाती है, चौपाइयों से की जाती है। और डेयरी उद्योग का सीधा संबंध किससे? पशुपालन से आती है। भी सभी दशाएँ पशुपालन की सुगमता से होती है। पशुपालन, पशुधन डेयरी फार्मिंग से अच्छी राष्ट्रीय आय प्राप्त होती है। यहाँ प्रति व्यक्ति दूध का दैनिक उपभोग पाँच पंद्रह सौ ग्राम है। अब देखिए डेढ़ किलो एक आदमी रोजाना उपभोग करता है, इसमें बच्चा भी शामिल है, बड़ा भी शामिल है, प्रति व्यक्ति है यहाँ पर, ठीक है ना। नाइन्टी थ्री परसेंट दूध मक्खन, पनीर और दूध का पाउडर बनाने में प्रयुक्त होता है। न्यूजीलैंड का दूध निर्यात में विश्व में पहला स्थान है, ये ध्यान रखिएगा आपने। सबसे ज़्यादा दूध का प्रोडक्शन करने वाला देश, उत्पादन करने वाला देश भारत है, जबकि एक्सपोर्ट करने वाला देश न्यूजीलैंड है। और सबसे ज़्यादा यहीं दूध का पाउडर भी यही एक्सपोर्ट करता है। ऑकलैंड प्रायद्वीप, तारानाकी निम्न भूमि और बेई काइटो, हेराकी जिला, बोगानाई, वेलिंगटन प्रमुख डेयरी क्षेत्र है, ठीक है। इसके बाद आगे देखते हैं न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया की मिट्टी को देख लेते हैं। न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया की मिट्टी में मिट्टी जलवायु, वनस्पति, मूल चट्टानों और धरातल से निर्धारित होती है, यानी कि इनसे बनती है खनिज तत्व भी इसमें पाए जाते हैं। यहाँ मुख्यतः कई प्रकार की मिट्टियाँ पाई जाती है जिनका संक्षिप्त विवरण निम्नलिखित है। पॉडजोल मिट्टी, लेटराइट मिट्टी, काली मिट्टी, मरुस्थलीय मिट्टी, भूरी मिट्टी, चेस्टनट मिट्टी। इन सभी के थोड़ा थोड़ा देखते हैं हम, संक्षिप्त वर्णन कर रहे हैं हम इसका, क्योंकि ये लास्ट वाला प्रश्न था इसलिए। पॉडजोल मृदा, ये मिट्टी ऑस्ट्रेलिया की कहाँ पाई जाती है? उत्तरी पश्चिमी तटीय क्षेत्रों में पाई जाती है और वहाँ से लेकर के दक्षिणी पूर्वी क्षेत्रों तक इसका विस्तार पाया जाता है। काली मिट्टी ऑस्ट्रेलिया का इन मिट्टी का प्रमुख क्षेत्र जो है न्यू साउथ वेल्स में है और क्वींसलैंड में है, ठीक है। पश्चिम में भूरी रेतीली मिट्टी होगी। भूरी रेतीली मिट्टी जो है ये बलुई और दोमट संरचना वाली भूरे रंग की मृदा है। वृहद आर्टिजन बेसिन, डार्लिंग बेसिन आदि में पाई जाती है। सामान्य से उर्वरा शक्ति इसमें कृषि के लिए रासायनिक खादों का प्रयोग किया जाता है। चेस्टनट मिट्टी, चेस्टनट मिट्टी भी लगभग लगभग अर्ध मरुस्थलीय मिट्टी को कहते हैं। काली वो जो सॉरी जो रेतीली मिट्टी होती है ये अर्ध मरुस्थलीय क्षेत्रों में पाई जाती है। चरनोजम मरु मिट्टी भी कहा जाता है। ऑस्ट्रेलिया में इस मिट्टी का विस्तार न्यू साउथ वेल्स के पर्वतीय ढालों से विक्टोरिया घाटी तक मिलता है। लेटराइट मट्टा, लेटराइट मृदा जो है ऑस्ट्रेलिया के उत्तरी ऑस्ट्रेलिया के प्रायद्वीपीय भागों में इस मृदा का विस्तार पाया जाता है और ऑस्ट्रेलिया में इस मिट्टी प्रदेश से घनी वनस्पति पाई जाती है और मिट्टी का उपभोग जो है सीमित है। मरुस्थलीय मिट्टी, अच्छा उस मिट्टी में लोहा और एल्यूमिनियम भी पाया जाता है। मरुस्थलीय मिट्टी जो है न्यूजीलैंड में, सॉरी ऑस्ट्रेलिया में ये मिट्टी विस्तृत मरुभागों में पाई जाती है। यहाँ विशाल मरुस्थलीय पश्चिम जिसको ग्रेट विक्टोरिया मरुस्थल कहते हैं उसमें ये मिट्टी का विस्तार पाया जाता है। ऑस्ट्रेलिया के प्रमुख पांच भागों को आप याद रख लीजिएगा, सबसे इम्पोर्टेंट वही है। एक बार फिर से मैं आपको बता देता हूँ पांच भाग कौन-कौन से हैं ऑस्ट्रेलिया के, जिनको आपको याद रखना है। ये ऑस्ट्रेलिया कुछ नक्शा है, इसको कहते हैं पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया, ठीक है ना, पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया। इसको कहते हैं उत्तरी ऑस्ट्रेलिया, नॉर्थ ऑस्ट्रेलिया, इसको कहते हैं साउथ ऑस्ट्रेलिया। यहाँ पे आपको दो याद रखने हैं, इसको क्वींसलैंड कहते हैं, इसको न्यू साउथ वेल्स कहा जाता है। बस आपको ये याद रखना है। तीन तो दिशाएं हैं और एक क्वींसलैंड और न्यू साउथ वेल्स, पांच भागों में बांटा गया है। आगे देखते हैं हम न्यूजीलैंड की मिट्टी की बात करते हैं। तो न्यूजीलैंड में देखिए मिट्टी धरातल, जलवायु और जीवाणु भूजनक पदार्थों क्रिया का प्रमाण है, वही बात है। उत्तरी द्वीप में उत्तरी आयरलैंड तथा पश्चिम दक्षिणी द्वीप में पश्चिम भाग में पोडजोल मिट्टी पाई जाती है। ये मिट्टियाँ अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में मिलती हैं। यहाँ निक्षालन की प्रक्रिया अधिक, जहाँ निक्षालन की मिट्टी प्रक्रिया अधिक होती है वहाँ पोडजोल मिट्टी पाई जाती है, ठीक है ना। उत्तरी द्वीप में पाई जाने वाली पोडजोल मिट्टी जो है अनुपजाऊ है और रेतीली है। इस मिट्टी में उर्वरकों की सघनता से कृषि की जाती, सहायता से कृषि की जाती है, सॉरी। उत्तरी द्वीप के तापो पठार पर ज्वालामुखी निर्मित भूरी दोमट मिट्टी पाई जाती है। ज्वालामुखी चट्टानों से निर्मित होने के कारण इन मिट्टियों में ज्वालामुखी राख का अंश होता है। इस प्रकार की मिट्टियां दक्षिणी द्वीप के बहुत कम क्षेत्रों में देखने को मिलती है। इन मिट्टियों में जो है, इन मिट्टियों का विकास चट्टानों के अपसरण से हुआ है और ये कम उपजाऊ मिट्टी है। न्यूजीलैंड के कुछ क्षेत्रों में नदियों द्वारा लाए गए अवसादों में निर्मित चिकनी दोमट जलोढ़ मिट्टियाँ भी पाई जाती है। ऑस्ट्रेलिया के उद्योगों की हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट। ऑस्ट्रेलिया में औद्योगिक विकास नाम मात्र हुआ है, यानी कि बहुत कम हुआ है। यहाँ भारी उद्योगों का नितांत अभाव है और द्वितीय विश्व युद्ध के काल में विभिन्न वस्तुओं के आयात में जो है कठिनाई होने के कारण स्वदेशी उद्योगों की स्थापना और विकास को प्रोत्साहन मिला। कच्चे माल की प्राप्ति, वैज्ञानिक उन्नति, तकनीकी ज्ञान, विदेशी पूंजी आदि कारक इसके औद्योगिक विकास में सहायक रहे हैं। ऑस्ट्रेलिया का मुख्य औद्योगिक विकास क्षेत्र दक्षिण पूर्व में स्थित है। न्यू साउथ वेल्स और औद्योगिक विक्टोरिया दृष्टि से सर्वाधिक औद्योगिक दृष्टि से सर्वाधिक विकसित प्रांत है। सिडनी, मेलबर्न नगर प्रमुख औद्योगिक केंद्र है और लोहा, इस्पात, सूती वस्त्र, रासायनिक कागज, सीमेंट ऑस्ट्रेलिया के प्रमुख औद्योगिक उत्पाद है। नेक्स्ट देखते हैं लोहा इस्पात आयरन स्टील कंपनी। ऑस्ट्रेलिया में लोहा इस्पात पाँच संयंत्र हैं। पहला संयंत्र न्यू साउथ वेल्स के पोर्ट कैम्बला में स्थित है और ब्रोकन हिल प्रॉपर्टी कंपनी द्वारा की देखरेख में स्थापित किया गया है। द्वितीय इस्पात कारखाना जो है न्यू कैसिल के निकट बरावाह में स्थापित है और ये दोनों कोयला क्षेत्र और बाजार के निकट है। न्यू कैसिल तथा पोर्ट कैम्बला इस्पात कारखानों को पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में कोकातू तथा कलू कूलन द्वीपों से लोहा अयस्क, न्यू साउथ वेल्स के मारुतान क्षेत्र से चूना पत्थर और लिथगो एवं गीवो क्षेत्र से कोयला उपलब्ध होता है। दक्षिण ऑस्ट्रेलिया के हाइला और पश्चिम ऑस्ट्रेलिया के क्वीनाना में भी लोहा इस्पात के कारखाने चल रहे हैं। ये इस्पात संयंत्र कोयला और बाजार क्षेत्रों के दूर लेकिन लोहा इस्पात क्षेत्रों के समीप है। कोक कोयला, लोहा अयस्क, बाजार पूंजी, उन्नत तकनीकी के कारण ऑस्ट्रेलिया में लोहा इस्पात उद्योग का विकास हुआ है। विश्व उत्पादन का एक प्रतिशत इस्पात यह उत्पादित करता है। एक बात बताऊं मैं आपको, जितना भी कोई सा भी उद्योग हो उसको बनाने के लिए, उसको निर्माण करने के लिए औद्योगिक अवस्थिति सिद्धांत दिया गया था। उस औद्योगिक अवस्थिति सिद्धांत के बारे में थोड़ा सा आपको बता दूं। जैसे मान लीजिए कच्चा माल ए ये है, कच्चा माल बी ये है और कच्चा माल सी ये है। ये सी, ये ए और ये बी। ये तो है बाजार। क्या है ये? बाजार। दोबारा से देखते हैं, ये तीन हो गया ना, ये बाजार है और ये कोयला है, मान लीजिए कोयला, और ये है लोहा अयस्क। अब आपको अगर उद्योग लगाना है तो सबसे बेहतरीन जगह आपके उद्योग लगाने की ये होगी, क्योंकि अगर यहाँ लगाते हैं हम तो ये वाली दूरी और ये वाली दूरी हमको परिवहन के रूप में हमको खर्चा देना पड़ेगा। यहाँ हमको लगाते हैं तो ये वाली दूरी और ये वाली दूरी परिवहन के रूप में हमको खर्चा देना पड़ेगा। जबकि यहाँ लगाते हैं तो इन दोनों से माल मंगवाना पड़ेगा तो भी हमको बराबरी दूरी लग रही है। जबकि हम उद्योग को यहाँ लगाते हैं तो यहाँ से हमको लोहा मंगाना पड़ेगा, यहाँ से कोयला और यहाँ से हम बाज़ार में बेच देंगे। तो इन तीनों की अगर दूरी मापेंगे हम ये वाली, तो ये इन दो से कम आएगी। इसलिए सबसे बेहतरीन जगह उद्योग लगाने की ये रहती है। औद्योगिक अवस्थित सिद्धांत ये किसने दिया था? वेबर महोदय ने। ठीक है, ध्यान रखना इसका। आगे देखते हैं ऑस्ट्रेलिया में सीमेंट उद्योग। सीमेंट उद्योग ऑस्ट्रेलिया में अधिक विकसित नहीं हुआ है। न्यू साउथ वेल्स के पोर्ट कैम्बला में सीमेंट उद्योग का बड़ा कारखाना है। वस्त्र उद्योग ऑस्ट्रेलिया में घरेलू उपयोग के लिए सूती वस्त्र उद्योग सर्वाधिक विकासोन्मुखी उद्योग है। सूती वस्त्र उद्योग के लिए आवश्यक रूप से कपास देश में उत्पादित की जाती है। मेलबर्न, सिडनी, ब्रिस्बेन आदि क्षेत्रों में जो है वस्त्र उद्योग के केंद्र है। देख लीजिएगा आप ये। इसके बाद लास्ट है कागज़ और चीनी उद्योग, इनको भी आप देख लीजिएगा। ऑस्ट्रेलिया में कागज़ उद्योग के प्रमुख केंद्र Victoria, Tasmania, Queensland, New South Wales में है। कागज़ उद्योग का सर्वाधिक केंद्रीकरण विक्टोरिया प्रांत में हुआ है, जहां ऑस्ट्रेलिया के लगभग आधे कागज़ निर्माण के कारखाने चल रहे हैं। इसके अलावा चीनी उद्योग ऑस्ट्रेलिया में गन्ने का उत्पादन पर आधारित है। क्वींसलैंड में गन्ना अधिक उत्पादन होने के कारण सर्वाधिक चीनी मिली है यहाँ पर क्वींसलैंड में। ऑस्ट्रेलिया के लगभग नब्बे प्रतिशत चीनी का उत्पादन क्वींसलैंड से होता है। ऑस्ट्रेलिया में ऑस्ट्रेलिया के चीनी के पिचहत्तर प्रतिशत कारखाने क्वींसलैंड में हैं। विक्टोरिया में चुकंदर से चीनी बनाई जाती है। ऑस्ट्रेलिया, ब्रिटेन, जापान आदि देशों को निर्यात करता है। तो ये ऑस्ट्रेलिया के बारे में इंपॉर्टेंट बातें थी। इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए लेके आ रहे हैं, ये सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न है, विश्व व्यापार संगठन हमेशा आता है नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा इसलिए।